तो गाईज यह जो नीज़ वो है एलविश यादो के बार में तो एलविश यादो की यूट्यूब चैनल भी हो गया एक बहुत ही बड़ा ग्लिच जहां पर उनके व्यूज कुछ देर के लिए तो आते हैं उसके बाद व्यूज आना ही बंद हो जाते हैं और ऐसा सेम और ग्लिच जहां पर वो काफी ज़र्द गुस्सा दिखे हैं और उन्होंने काइंड ओव दमकी भी दिये तो इस तरह की जो है उन्होंने बाते वगरा बोली आपने रीसेंट व्लॉग में आप आगे वीडियो में देखें कि उन्होंने और क्या-क्या बोला है इस बारे मे मेरे YouTube में चल रहा है Glitch, मेरे Instagram पे चल रहा है Glitch, फिर पीछे से नहीं पता कौन क्या सिस्टाब एंग कर रहा है, मेरा एंग कर देंगा, बता दिये, एना, भाई, एक गंटे में 1.2 मिलियन व्यूद हो जाँ रोज, उसके बाद, 10 गंटे तक उतनी रहा है, कोई बात नी, जो जो भी कर रहा है, गल्द कर रहा है, तो यूट्यूब टीम से ठीक करो, अगर मेरे आतने चल एक गल्द होएगा, डूंडल हूँ तो मैं मैं एक दो दिन में, डूंडल ले जाओगे, जो भी है, पर Instagram पर पता ना, क्या गली चल रहा है, आर साड़ा पागल हो रहा हूँ मैं तो गाईज, अगली जो नियूज वो है, बुवन बाम के बारे में, तो बुवन बाम नमना नेक्स्ट प्रोजेक्ट जो है, रिवील किया है सोशल मीडिया पर, जो कि है तकेशी सकासल, हमारे बचपन का फेवरेट शो, उस फेवरेट शो में बुवन बाम दिखने वारे है जो कि Amazon Prime पर रिलीज होगा, तो उस पूरे शो में बुवन बाम जो है, टीटू ममा का कैरेक्टर प्ले करते हुए दिखेंगे, जो कि हमारे फेवरेट कैरेक्टर है, तो गाईज, आप कितने एक्साइटेड हो इस शो के लिए और बुवन बाम के लिए, आप नीचे कॉमें करके ज़रूर बताना,